Hello traders and welcome to the studio. Members, Berger Paint को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर जस्ट अभी कुछ समय पहले हमने अपनी एक पोजीशन बनाई है बाई साइड में 571.70 पर। ये अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ओके, थर्टीन हंड्रेड क्वान्टिटीज़ हैं बर्जर पेंट की बाई साइड में 571.70 की, एंड इसको अभी भी हम होल्ड कर रहे हैं। एनालिसिस ये थी, प्राइस अपना ये गैप फिल करके इस वाली कैंडल का जो हाई है 581 तक यहाँ तक आ सकता है, बट प्राइस इसके नीचे से ही डाउन साइड की तरफ मूव हो गया। कोई बात नहीं है, अभी भी हम होल्ड कर रहे हैं और मेरा मानना ऐसा है कि प्राइस में अप मूव हो सकती है, बिकॉज आज जिस तरह के प्राइस एक्शंस बर्जर पेंट ने बनाए हैं, एक गैप डाउन ओपनिंग के बाद में फिर ये गिरा नहीं, इसने सीधे अप साइड का ही हमें मूव दिखाया है और अभी प्राइस ने अपना इंट्राडे की अपनी एक ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया। हो सकता है कि प्राइस रिट्रेस करते हुए हमारे एंट्री लेवल तक आए और यहाँ से अगेन अप साइड की तरफ चला जाए। और अब ये जो इसका इंट्राडे का जो हाई लगा हुआ है हमारा बारह बजकर तीस मिनट की कैंडल का, सेकेंड हाफ स्टार्ट हो चुका है और अब अगर मार्केट हमारे इस टारगेट पॉइंट तक आता है तो ये सिर्फ टारगेट पॉइंट तक नहीं आएगा, यहाँ से ये अपसाइड की तरफ निकल जाएगा। ये तो बात हो गई ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद से अब तक की। ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले की या ट्रेड एग्जीक्यूट हमने नहीं किया था उससे पहले की एनालिसिस क्या थी, एक बार इसके ऊपर भी नज़र डाल लेते हैं। देखिए डे टाइम फ्रेम पर तो एक पॉइंट है कि प्राइस हमको हमारा एक सपोर्ट पर मिला। इन सारी चीज़ों को एक साइड में रख करके एक पॉइंट आप समझने की कोशिश कीजिए। आज मॉर्निंग से सिचुएशन थोड़ी सी अप डाउन लग रही है और अभी जिस ड्राइंग टूल से हम ड्राइंग किया करते थे वो ड्राइंग टूल ने काम करना बंद कर दिया है। लगभग पिछले एक घंटे से ड्राइंग टूल कोशिश कर रहे हैं कोई नया अच्छा सा टूल मिले, तो पता चला कि उसने ड्राइंग टूल ने काम करना इसलिए बंद कर दिया था क्योंकि वो अपग्रेड हो गया, तो पूरा इनका नक्शा ही चेंज हो गया है। <laughs> लेकिन काफ़ी देर से हम इसका सर्च करने की कोशिश कर रहे थे। इसके ऊपर हाथ सेट है तो ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता। अब दूसरा कोई ड्राइंग टूल लेकर के आएंगे तो उसको और फिर हमें प्रैक्टिस करना पड़ेगा तब होगा, इस वजह से टाइम लग गया। तो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है देखिए घट करके सिक्स थाउजेंड के अराउंड आ चुका है। और जो अपना चार्ट है बर्जर पेंट का, इसको फिर से लोअर टाइम फ्रेम पर देखना पड़ेगा। सही ये है, जिस तरह की एनालिसिस थी अपनी कि प्राइस ने अपनी इस वाले लेवल को ब्रेकआउट किया है, तो मे भी हो सकता है कि ये डाउन साइड की तरफ आ जाए रीटेस्ट करने के लिए और फिर यहाँ से ये ऊपर की दिशा में जाए। अंदर से क्या लग रहा है ना कि कोई बड़ा प्रॉफिट होने वाला है नहीं। हाँ, मे बी चांस है कि कोई एक परसेंट की या ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट की कैंडल बन जाए तो अच्छा प्रॉफिट दिख जाएगा, बट उम्मीद ना के बराबर है क्योंकि पूरे दिन मार्केट आज साइडवे रही है। एशियन पेंट जैसे इसी के साथ में एशियन पेंट था, तो एशियन पेंट को भी एक बार ओपन कर लेते हैं हम लोग। ये देखिए एशियन पेंट का चार्ट है, इसने भी गैप डाउन ओपनिंग दी। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे तो कुछ बहुत खास मूवमेंट इसके अंदर नहीं दिखेगा। नाइन फिफ्टीन की जो कैंडल है ना, इसके अंदर ही फंसा हुआ है वो। तो एक तरह से ये भी हमारा साइडवे स्टॉक ही है। और बर्जर पेंट को इससे तो अच्छा बर्जर पेंट चला है क्योंकि नाइन फिफ्टीन को तो मॉर्निंग में इसने ब्रेकआउट कर दिया था और तब से ये अप डायरेक्शन ही शो कर रहा है हम लोगों को। स्टॉक सिलेक्शन तो ठीक ठाक ही है, बट प्रॉफिट सेटिस्फाई नहीं हो रहा है क्योंकि बहुत देर से हम लोग वेट कर रहे हैं। अच्छा, प्रॉफिट लॉस साइडवे ट्रेंडिंग सब चलता रहेगा। जो एक पॉइंट्स जहाँ पर हम लोगों की बातें रुक गई थी वहाँ से स्टार्ट करते हैं। अब जैसे कि कोई लेवल है अपना, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, जस्ट कॉमन सेंस है।
कि प्राइस में यहाँ से अप साइड का मूव आया, कोई भी एक सपोर्ट पॉइंट हो सकता है हमारा, किसी भी स्टॉक का, सिर्फ बर्जर पेंट का ही नहीं, आप किसी भी स्क्रिप्ट को ले लो, हमारा एक सपोर्ट पॉइंट और यहाँ से प्राइस मेरा अप डायरेक्शन। अब यहाँ पर आप लोअर टाइम फ्रेम और हाई टाइम फ्रेम का कॉम्बिनेशन देखिए। ये ड्राइंग तो फिलहाल उतनी अच्छी नहीं है, बट ये एक हमारा सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस यहाँ से मेरा अप डायरेक्शन शो करता है, बट एक हाई लगा देने के बाद में एक लो, अगेन एक हाई, एक लो, हाई लो हाई लो। ऐसे अगर हम लोअर टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो इसका जो मूव आपको दिखेगा ये एक लोअर लोअर हाई का है, मतलब down trend according to lower time frame. But जब हम इसको हाई टाइम फ्रेम पर कन्वर्ट करते हैं तो पता चलता है कि लोअर टाइम फ्रेम के जो मूव्स थे लोअर लोअर हाइज, ये आ करके किसी एक जगह पर सस्टेन हो रहे हैं। और अगर वो प्राइस कहीं पर सस्टेन हो रहा है और अगर उसके अंदर वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन आपको मिल रहे हैं तो बहुत हद तक चांस है कि प्राइस उसी एक पॉइंट पर सस्टेन हो जाए। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लग रहा होगा, देखिए जैसे प्राइस ने लोअर टाइम फ्रेम के अंदर हम लोगों को डाउन साइड के मूव शो किए, lower movements, higher time frame के अकॉर्डिंग प्राइस हमारा जो सपोर्ट है वो ये एक सपोर्ट पॉइंट है और प्राइस मेरा एक सपोर्ट लेवल पर आकर के रुका हुआ है। हमें ये देखना होगा कि ऐसा तो नहीं है कहीं कि हम लोअर टाइम फ्रेम के एनालिसिस कर रहे हैं कि प्राइस हमें लोअर साइड की डायरेक्शन शो कर रही है और हम यहाँ से शॉर्ट कर दें, लेकिन शॉर्ट कर रहे हैं कहाँ से, जहाँ से सपोर्ट है। अगर किसी भी सपोर्ट पॉइंट से आप शॉर्ट करोगे तो बहुत हद तक चांस है कि प्राइस आपका स्टॉप लॉस ले ले। ऐसा भी हो सकता है कि प्राइस सपोर्ट ब्रेक करके नीचे चला जाए, कुछ ज़रूरी तो है नहीं कि सपोर्ट है तो प्राइस वहाँ से ऊपर ही भागेगा। लेकिन अगर हमें ये मालूम है कि ये पॉइंट अपना कोई एक सपोर्ट है तो यहाँ से अगर हमें कोई कंफर्मेशंस मिलती है ना तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्योंकि प्राइस मेरा हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग सपोर्ट पर है, जो कि लोअर टाइम फ्रेम से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। क्लियर है? देखिए बहुत कोई बड़ी चीज़ नहीं, छोटा सा पॉइंट हमने क्लियर किया है कि लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस आपको डायरेक्शन शो कर रहा है लोस के, लो ब्रेक हो रहे हैं। हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग लोस ब्रेक करते करते मार्केट अपने एक सपोर्ट तक आ चुकी है। अगर यहाँ से प्राइस हमारा रेजिस्ट होता है या फिर यहाँ पर सस्टेन होता है और अगर यहाँ से हमें कंफर्मेशंस मिलते हैं बाई के तो हम ट्रेड कर सकते हैं। ये चीज़ क्लियर। अभी हमने बताया आपको कि बर्जर पेंट के अंदर न्यूज़ थी और ये एक नेगेटिव न्यूज़ थी। इस चीज़ को समझिएगा कि प्राइस नेगेटिव न्यूज़ के बावजूद भी गेन कर जाता है और पॉजिटिव न्यूज़ के बावजूद भी वो शॉर्ट हो जाता है, गिर जाता है। इसकी कई सारी वजह होती है, हम उन पॉइंट्स के ऊपर नहीं जाएंगे, फिर कभी इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन करेंगे। इसको देखिए कि नेगेटिव न्यूज़ होने के बावजूद भी प्राइस ने क्या किया, एक डाउन साइड की तरफ एक गैप डाउन ओपनिंग दी और गैप डाउन होने के बाद में प्राइस ने फिर जो 915 का हाई ब्रेक किया, तब से प्राइस हमारा अप trend में ही शो कर रहा है हमको। इसको अच्छा है कि हम लोग कैंडल्स के ऊपर सीधे चल करके देखें। अभी तो मूवमेंट <laughs> काफ़ी अच्छी मूवमेंट हो रही है, प्रॉफिट्स भी ज़रूर इंक्रीज़ हुए होंगे। 7800 के अराउंड हम लोग प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं पेज को अपने।
Seven thousand six hundred seventy rupees. Okay, Berger Paint. अब यहाँ पर डे टाइम फ्रेम को हम लोग लगा लेते हैं। ये है मेरा day time frame. Day time frame पर प्राइस के ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं जहाँ पर प्राइस हमारा आज के दिन सस्टेन हुआ है। प्राइस ने गैप डाउन ओपनिंग दी और ऐसे देखेंगे जब हम डे टाइम फ्रेम पर तो आप खुद देख सकते हो यहाँ पर कि एक जो मूवमेंट है प्राइस का, जो बेसिक मूवमेंट है वो एक डाउन साइड का मूवमेंट ऐसे, और ये एक सपोर्ट पॉइंट, ये एक सपोर्ट पॉइंट, यहाँ से रिट्रेसमेंट आ सकती है और फिर अगर प्राइस मेरा नीचे की तरफ जाता है तो इसे अपने सपोर्ट को ब्रेक करना पड़ेगा, इन वाले सपोर्ट्स को। क्लियर है? मतलब डे टाइम फ्रेम पर हमने ये देखा कि प्राइस हमारा एक सपोर्ट लेवल पर है जहाँ से इसके अंदर बेसिक नेचर के अकॉर्डिंग एक मूव अप साइड की तरफ हमें देखने को मिल सकता है। क्लियर हुआ। अब आवरली टाइम फ्रेम पर आते हैं, क्योंकि आज का जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया है अपने MASKING कैंडल के अकॉर्डिंग, MASKING सिस्टम के अकॉर्डिंग इस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था। MASKING में होता क्या है, जैसे कि मेरे यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल है वो ये वाली ब्लैक वाली कैंडल है, क्योंकि इसने मास्क किया है। MASKING का वीडियो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप उसको देखना, बहुत हद तक वो वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा। आज का ये ट्रेड हमारा उसी MASKING STRATEGY का लाइव ट्रेड एग्जीक्यूशन है, उसी सिस्टम को लेकर। ये मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल है। इंपॉर्टेंट कैंडल का मतलब ये होता है कि अब जितनी भी हमको रीडिंग करनी है इस इंपॉर्टेंट कैंडल को बेस मानते हुए ही हम रीड करेंगे। इसके बाद में प्राइस ने क्या किया है, देखिए प्राइस ने एक गैप डाउन ओपनिंग दी, हमने वेट किया। बताया ना कि प्राइस अपने सपोर्ट पर है, ज़रूरी नहीं है कि सपोर्ट से ये हमारा ऊपर ही चला जाएगा, नीचे भी गिर सकता है। अब अगर हमें ट्रेड करना तो कंफर्मेशन चाहिए। आवरली टाइम फ्रेम पर हमने देखा बहुत अच्छा स्ट्रक्चर बन रहा था इसके अंदर MASKING का। प्रीवियस डेज में प्राइस ने मास्क किया था। अगर हमें हमारा प्राइस अपनी इस MASKING कैंडल के अंदर मिल जाता ना, बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर देगा कि प्राइस हमारा अप डायरेक्शन शो कर दे हमको, और ट्रेड करने में भी ये हेल्प करेगा हमारी। अब प्राइस ने देखिए क्या किया, इस MASKING कैंडल के बाहर नहीं निकल पा रहा था प्राइस, यहाँ पर देखिए बाहर नहीं निकल रहा है। और आज इसने एक गैप डाउन ओपनिंग दी और गैप डाउन ओपनिंग दे देने के बाद में फिर से प्राइस हमारा हमारी इस MASKING कैंडल के अंदर जाकर के ट्रेड करने लगा। अब देखिए लोअर टाइम फ्रेम के अंदर क्या हुआ है। यहाँ पर अब फिर से हम उसी चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करेंगे क्योंकि एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी हमने बना रखा है, उसको देख सकते हो। अब आ जाते हैं सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। प्राइस ने एक गैप डाउन ओपनिंग दी, डे टाइम फ्रेम पर इसने एक सपोर्ट लिया। यहाँ पर देखिए प्राइस ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेकर के सीधे प्राइस मेरा अप साइड में चला गया, एक ये वाला मूवमेंट, और प्राइस फिर मेरा डाउन साइड की तरफ गिरा। आप एक चीज़ देखो कि प्राइस अपने लोस को मॉर्निंग से ही ब्रेक नहीं कर रहा है, प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ से भी प्रोटेक्ट हुआ। और जो हमें अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिले विथ वॉल्यूम्स, क्योंकि मॉर्निंग में 9:15 में बहुत ज़्यादा volume आए थे और इसके बाद से फिर वॉल्यूम्स मैंने डिक्रीज होने लग गए। कंफर्मेशंस के अकॉर्डिंग जो हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, अपनी इस वाली कैंडल पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और स्टॉप लॉस जो हमने लगाए 569.25 के मेरे स्टॉप लॉस थे।
फर्स्ट टारगेट हमने रखा था अपने इस वाले गैप को फिल करके ऊपर की दिशा तक जा सकता है, बट प्राइस कुछ पॉइंट से रह गया क्योंकि ग्यारह रुपये चालीस पैसे तक का अपना टारगेट था। यहाँ तक देखिए प्राइस गया ही नहीं है और फिर से देखिए गिरने लगा है। <laughs> आज ऐसा ही होने वाला है। लीजिए एट थाउजेंड से सीधे फिर अब फोर थाउजेंड पर आ गए। ये सब चलता रहेगा। मेन पॉइंट है अपनी एनालिसिस जो कि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। कोई बड़ा मूवमेंट होता है या फिर हम इसके अंदर कोई एक्शन लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। Thank you. जिस तरह के मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन थी हमें, मार्केट ने सेम वैसे ही मूवमेंट हमें शो की। अब एक काम करते हैं, यहाँ से बाहर निकलते हैं बिकॉज बहुत अनसर्टेनिटी है, मार्केट कभी भी अप डाउन अप डाउन कर रही है। एक तरह से देखिए मॉर्निंग में बारह बजकर तीस मिनट की कैंडल ने जिस तरह का मूव हमको दिखाया था, बारह बजकर तीस मिनट के बाद से अब ये तीन बज रहा है और मार्केट अभी वहीं पर है, तीन बजने वाला है। वह काम करते हैं, यहाँ से फ़ौरन बाहर निकलते हैं। अपना जो पॉइंट होगा एग्जिट का फाइव एटी वन का होगा, फाइव एटी वन। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है ten thousand, okay ten thousand nine hundred, करीब ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड हम लोग प्रॉफिट में थे। तो ये जो प्राइस है अपना five seventy nine point two zero, इसको कॉपी करते हैं और एस्प्रेसो ऑर्डर बुक, इसमें stop loss order five sixty nine point two five, stop loss order को कैंसिल करते हैं यहाँ पर, कैंसिल, ठीक है। और position book square of N S C limit लगी हुई है, paste five seventy nine point two zero, place order. <laughs> चलिए कर देते हैं। बहुत ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट रही आज की। आप निफ्टी को देखो, banknifty को देखो, फाइव सेवेंटी नाइन लीजिए, निकल गए सारे ऑर्डर निकल गए। Nine thousand seven hundred and fifty rupees के अराउंड अपना प्रॉफिट है आज का। पोजीशन बुक, ओके, एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। Perfect, nine thousand seven hundred and fifty rupees, perfect. तो आज का ये अपना ओवरऑल ट्रेड था। आई होप, देखिए जिस तरह से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट से, उस तरह का प्रॉफिट हमें आज के दिन मार्केट ने शो नहीं किया है, बिकॉज हमारी एक्सपेक्टेशन थी फाइव एटी वन के आसपास, नहीं गया है प्राइस हमारा। प्राइस टच तो किया, देखिए टारगेट तो मिला, बट हम बुक नहीं कर पाए और अभी भी हमें नहीं लग रहा कि प्राइस वहाँ तक जाएगी, बिकॉज ये जितना बड़ा रिजेक्शन हुआ है, जाने को जा सकता है, बट ओवरऑल पूरे दिन की मूवमेंट को अगर हम लोग जज करें एक साइड से तो नहीं पॉसिबल। अब क्योंकि मार्केट भी क्लोज होने वाली है तो कोई रिस्क नहीं लेंगे। हमने अपना प्रॉफिट जितना भी था सारा का सारा बुक के लिए नाइन थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट है। इंट्राडे के अकॉर्डिंग एक ठीक ठाक एक डिसेंट सा प्रॉफिट है, आई एम सेटिस्फाइड। तो आज का ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और जिस तरह से हमने अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था मास्किंग कैंडल trading strategy के अकॉर्डिंग, आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखना। एंड एक बार इन शॉर्ट यहाँ पर हम एक्सप्लेन कर देते हैं मास्किंग में होता है क्या, इन शॉर्ट ही एक्सप्लेन हम करेंगे, इसको आप पूरा मत मान लेना। एक इस तरह की कैंडल हमारी होती है मदर कैंडल, जिसके अंदर एक इनसाइड कैंडल हमारी फॉर्म होती है और इसके बाद में एक थर्ड कैंडल बनती है जो कि हमारी पूरी इस कैंडल को मास्क करती है, पूरी कैंडल हमारी मास्क कर लेती है। अब होता क्या है कि ये एक कैंडल को भी मास्क कर सकती है और इसके बाद में तीन चार पाँच कैंडल्स के बाद में भी मास्किंग हो सकती है, जैसा कि बर्जर पेंट में हुआ था। टाइम फ्रेम जो यूज़ करते हैं इसमें वन आवर का टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं और इंपॉर्टेंट कैंडल हमारी कौन सी थी, ये वाली कैंडल।
इस कैंडल के अंदर देखिए हमारी इस कैंडल ने मास्क किया, हम इसका लो मार्क करते हैं बिकॉज ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट होता है एक तरह से। टारगेट अगर हम देखें तो टारगेट इस एक कैंडल की हाई तक हम रख सकते हैं, लेकिन <laughs> ये तो आइडियल कंडीशन है, बट मार्केट को भी तो देखना पड़ता है ना। ऐसा तो नहीं है कि जो सिस्टम बोल रहा है बस वैसे ही आप सीधे रख दो, उस दिन की मार्केट क्या बोल रही है। तो एक्सपेक्टेशन अगर हमसे पूछे सही से तो 587 थी, बट जो एक्चुअल टारगेट था वो भी हमको अचीव नहीं हुआ, तो हम स्ट्रेच कहाँ से करते। तो इस वजह से हमने इसको अप साइड की तरफ ने टारगेट नहीं लिया, बट एक्चुअल में जो टारगेट हम रख सकते थे यहाँ तक अपने टारगेट्स रख सकते थे। मे भी हो सकता है कि आज नहीं तो कल हमको हमारे टारगेट मिले। तो ओवरऑल ये अपनी सिस्टम था। इसके बाद में देखिए क्या हुआ है कि ये अपनी एक मदर कैंडल बनी और बाद में प्राइस ने इसको पूरी तरह से मास्क किया और आगे सेम लेवल से हमने आज अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट करके आप लोगों के सामने शो किया। Thank you and I hope कि वीडियो आपको समझ में आया होगा, आपने इससे ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट trading सेशन में। ये जो पूरा वीक गया है ना, ये एक तरह से पूरा साइडवे वीक गया है। हमें याद है आज से करीब छः महीने या फिर आठ महीने पहले का एक वीक था जो पूरी तरह से एकदम माइनस में वीक गया था, अच्छा नहीं था। आपको मार्केट क्लोज होने के बाद में तो बहुत अच्छा लगता है कि हाँ मार्केट ऐसी चली थी, हमें ऐसा करना चाहिए था, हम लोग ऐसा कर लेते, है ना, ऐसा होता है। लेकिन नहीं, पॉसिबल नहीं है ये। हम देखिए निफ्टी का या फिर बहुत मेजोरिटी जो ट्रेड करती है banknifty को ट्रेड करती है। अब banknifty को एक बार देख लो, देखिए banknifty ने क्या किया है आज। लग रहा है ना कि मार्केट बहुत अच्छी चली है, इसने लो से लेकर के अप साइड में एक ट्रेजेक्ट्री लाइन हम लोगों को शो की, लेकिन कैसे गई है? आप डे लो जैसे ही ब्रेक हुआ आप शॉर्ट करते ना, आपका स्टॉप लॉस जाता है। डे हाई ब्रेक हुआ, यहाँ पर समझिए इसको, डे हाई ब्रेक हुआ आप बाई करते स्टॉप लॉस चला जाता है। फिर आपको क्या लगता है, चलो ठीक है अब की बार अब ये वाला हाई ब्रेक होगा हम बाई करेंगे, यहाँ से आपका स्टॉप लॉस चला जाता है। फिर आपको क्या लगता है अब ये वाला हाई ब्रेक होगा ना बाई करेंगे, यहाँ से आपका स्टॉप लॉस चला जाता है। आप कैसे बाई और शॉर्ट करते हैं? इस वाले लो के नीचे आप शॉर्ट करोगे, कर दो शॉर्ट, यहाँ से आपका स्टॉप लॉस। कुल मिलाकर के एक सही लेवल आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और निफ्टी भी इससे कुछ अलग नहीं चला है, निफ्टी भी का भी इस सेम कहानी है। तो पूरी तरह से जब एक साइडवे मार्केट होती ना, देखिए साइडवे मार्केट आपका स्टॉप लॉस सिखाएगी। ये सब क्या है, ये जो मूवमेंट हुए हैं बड़े बड़े, ये सब क्या है, स्टॉप लॉस खाने के मूवमेंट है। चलिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच करें बातों को, फिर कभी ये सारा डिस्कशन करेंगे। आज के लिए हम अपना वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thanks and we will meet again.